दोस्तो अपने अगर हमारे चैनल अभी तिक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबा दे क्योंकि हम लाते रहते हैं ने ने बिजनस आइडिया और नहीं जंकारी के वल आपके आज हमों सब्सक्राइब करेंगे एक इस बिजनस आइडिया के बारे में जिसको आप करको महिना में 2-3,5,00 रुपया आराम से कमा सकते हैं दोस्तो तो दूस्तो इस वीडियो आपको पुरी डीटेल से बताएंगे कि यह बिजनस क्या है यह बिजनस कैसे करेंगे इसमें कौन को इसे रो मेटल की जवत होगी यह मसीन कहां से खर देंगे इसका ट्रेनिंग कहां से लेंगे इसका मार्केटिंग कहां करेंगे यह प्रोडक्ट जब तयार करेंगे तो यह सब पूरी डीटेल से हम इस वीडियों बताएंगे इस बिजनस में कितना इंवेस्ट करना सब हम इस वीडियो आपको बताने जा रहा है तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं हमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मारे चनल पर आज मैं आपको चैन लिंक फैंस बिजनेस के बारे हम बताऊंगी क्या बिजनेस कैसे शुरू किया जाता है chain link fence business क्या है chain link fence business में aluminium wire की जाली बनाई जाती है ये जाली खेटों में बाड़े बनाने के काम आते हैं poultry farm में स्टेट बनाने के काम आते हैं सरकार भी सड़के किनारे पौधे लगाते हैं तो उसकी सुरक्षा के लिए उसके चारो और जाली नुमा तार का घेला लगाते हैं गाड़न में, मंदीरों में, स्कुलों में, हाईये में boundary बनाने के लिए जाली दार तार का ये यूज किया जाता है जिसे chain link fence कहते हैं इसे बनाने वाले machine को chain link fencing machine कहते हैं इंडिया में इसकी मांग बहुत जादा है लेकिन इसे बनाने वाले बहुत कम है क्योंकि बहुत से लोग इस business के बारे में जानते नहीं हैं तो आए जानते हैं कि इस business को करके लाकर उपे कैसे कमा जा सकते हैं chain link fence के लिए कौन से raw material और machine के जरुवत होगी raw material के तोर पर aluminium wire का यूज होता है इस wire का बंडल या रोल आता है इसे GI wire कहते हैं ये बंडल 20 kg, 50 kg, 100 kg से लेकर 50 kg तक का आता है ये raw material आप इस्थानिया market से ले सकते हैं या फिर manufacture से ले सकते हैं machine तिन प्रकार के आते हैं manual machine, semi-automatic machine, fully-automatic machine ये machine और raw material आपको इंडिया मार्ट में या फिर आपके इस्थानिया market में मिल सकती है या फिर बड़े सहरों में पता करें chain facing machine कोई भी आतानी से चला सकता है या अलग-अलग HP का होता है जैसे 5 HP, 8 HP, 10 HP आदी machine में die change करने का चार्ट लगा होता है 8-15, 16, 17 इससे GI wire की मोटाय तरही की जाती है chain link financing की मांग कहां पर ज़्यादा होती है इस wire की मांग बहुत ही ज़्यादा है लेकिन इसे बनाने वाले बहुत कम है इसलिए इसे बेचने में कोई परसानी नहीं होगी इस wire की मांग सबसे ज़्यादा hardware दुकानों में होती है क्योंकि अक्सल लोग इस प्रकर की कीजो को खईजने के लिए hardware दुकान में ही जाते हैं ये wire खेतों में बाड़े बनाने के काम आते हैं poultry farm में street बनाने के काम आते हैं तरकार में शड़क के किनारे पौढ़े लगाते हैं तो उसकी तुरक्षा के लिए उसके चारो और wire लगाते हैं garden में, बंदिरों में, school में, highway में boundary बनाने के लिए wire का ही यूज़ किया जाता है इसका इसकी मांग बहुत ज़्यादा है channeling fence business के लिए license और protection आप कहां से लेंगे इस business के लिए आपको अपने राज्य के जीला उद्योग में जाकर registration करवाना होगा आप दुकान या गोदाम जहां से आप business करना चाहते हैं तो उसका भी registration करवाना होगा channeling fence business के लिए आप loan कैसे लेंगे इस business के लिए आप bank में loan के लिए apply कर सकते हैं प्रधान मंतिरी मुद्र योजना के तहर भी आप 50,10,000,000 तक की रासी loan लेख सकते हैं जिसमें 25% की subsidy भी दी जाती है channeling fence business के लिए आपको कितने लागट क्या हो सकता होगी इसका raw material 40-20 रुपे परती किलो मिलता है इस business को सुरू करने के लिए आपको सुरू में बस फोड़ा खर्च करना पड़ता है उसके बाद आप tip raw material में आपको खर्च करना पड़ेगा और उसके बाद आप अधिक अधिक मुनाफ़ा इसमें कमा सकते हैं channeling fence business में आप कितना मुनाफ़ा कमा सकते हैं एक किलो वायर 40-21 रुपे में मिलती है और यही वायर fence बनने के बाद मार्कित में 55-57 रुपे में बिखती है इस प्रकार हमें एक किलो वायर में 10-10 रुपे मुनाफ़ा होता है इस machine से एक घंटे में 110-130 किलो प्रोड़क्शन किया जा सकता है तो इस प्रकार आप एक घंटे में लगभग 11 रुपे कमा सकते हैं अगर इस machine को 7 घंटे यूज़ करते हैं तो आप एक दिन में 7,007 रुपे कमा सकते हैं और महिने में 2,31,000 रुपे तक कमा सकते हैं चैनलिंग fence की मांग ज्यादा है और उसको बनाने वाले कम है इसी तरह में आगे भी कम बजट में ज्यादा मुनाफ़ा वाले बिजनेस आइडिया के वीडियो सब लोग करती रहूंगी तो मिलते हैं दोस्तों एक बार नए बिजनेस आइडिया वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद